यह इसेम जगहा है जहाँ पर आनन्द के साफ वैठा करते थे था है धंडा के साफ वन तो आप पूरा घर देख सकते हो यहां पर आनन्द के साफ रहा करते थे आरे जरुवत नंद लोग रहते थे वह यह ईही पर उन से मिलने दे आते थे और अभी क्या है ये सारे visitors के लिए भी खोल दिया गया है तो यहाँ पर हम आ सकते और देख भी सकते तो आज के vlog में आपको इसका पूरा टूर देने वाला हूँ अभी इसका अंदर से renovation भी चल रहा है आया करते थे आपको यहाँ से अंदर का पूरा overall look दिखा दे तब यहाँ पर हमें shoes निकाल कर जाना होता है सामने की तरफ आप देख सकते हो यहाँ पर बाला साब ठाकरे का भी फोटो लगा हुआ और आनन डीके साब का भी फोटो है और फिर यह तरफ आप सामने की तरफ देख सकते हो यहाँ पर कुछ पुराने जमनी के शायद पत्थर वगरा यह रखे हुआ है कुछ structures है और फिर यहाँ पर यह पेटी भी रखी हुए है पुराने जमनी की शायद वो use करते होंगे यह वाली आगे मैं आपको लेकर चलता हुँ। और यहां पर आगे की तरफ देख किसा कि आसली है यहां पर उनके रहर के अंधर है यह तरफ आप देख सते हो यह वाश्रूम का और यहां पर हम चलते और हम चलते आगे की तरफ यहां पर भी आ अब गया है तो देख सकते हो कछ ऐसा ये घर का ओवरॉल लुक है अंदर से जहाँ पर आनद डिके साब रहा करते थे ये घर में और फिर ये तरफ भी एक रूम है ये रूम के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर एसी एक खुडसिया है ये शायद से हो सकती है आप दीके वापस से वही आ चुके और अभी मैं जा रहा हूँ यहां पर उपर की तरफ और यह मैं आपको फर्स प्लोर का यहां से पुरा ओवराल लोग दिखा दीता हूँ उपर भी क्या-क्या है और पूरा आप देख सकते हो यह घर है ना ऐसा पूरा निजमाने टाइप काई लग रह यही कुछ था यहां पर ओवराल लुक इनके यह पुरा आनन्द आश्रम का मैं आपको हाइली रेक्कमेंड करता हूँ आप लोग है ना एक बार यह जरूर विजट करना यहां पर टेंबी नाका पर थाने में यह भी धर्मवीर मूवी में है ना जो कि यहां के बारे में बह ने लेगाल को खूसाइं तो बस घथ वाल अवलोग पर एंड कर दें अ डिक्रते में तो इस वीड वरी मूछ च्टियो इस वीडियो विधर दिन ने पर ओजिए मिए तो यह लिए आडिए था ड्राइट प्र एलिवे प्टन आपका टो सब्सक्री टू मैंटे जा एंग प कर दो